हेलो स्टुडेंट्स आज का जो हमारा टॉपिक है वो हम पढ़ने वाले हैं प्लांट टिशू तो प्लांट टिशू में क्या है सबसे पहले हम इसकी डेफिनिशन देखेंगे कि वाट इस टिशू टिशू क्या है तो टिशू इस ग्रूप ऑफ सैल है विंग सिमलर स्टेक्च होने से तो सैल कनेक्ट तोगधर फॉन हिंगी जिए आपस में कनेक्ट होके जो एक हैं बनाएंगी वह होगा प्लम क्कुर्ट अपनेगे वह फिर एक साधी साथ भीबाभाशन को फ़ॉन किया तीशू से फिर क्या बनेगा यहां पर ऑरगन बनेगा ठीक है और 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 गन से प्लान टिशू कैने में इस टीब करने वाले हैं तो अपर इस तरीके से चाहर से डिफाइन करने वाले हैं वह हैं प्लांट टीशू क्योंकि टीशू वह वह जो सता है एक तो होगा आपका plant tissue होता है दूसरा animal tissue होता है तो सबसे पहले हम यहाप देखने वाले हैं वह है plant tissue तो plant tissue क्या है plant do not move from place to place जो plants होते हैं वह एक जगे से दूसरी जगे मुव नहीं कर पाते हैं जैसे कि आप अपने atmosphere के जो भी आप अपने आसपास सब देखते होंगे जो भी plants हैं वह एक जगे से दूसरी जगे मुव नहीं कर सकते हैं most of the cell and tissue in plants provide mechanical support and strength जो भी cells और tissue होती है plants में वह उनको mechanical support प्रवाइट कराती हैं कि वह एक जिगे स्टेबल रहे तो वह क्या कराती है mechanical support प्रवाइट करेंगे so most of the tissue consists of dead cell because they provide mechanical support and strength to the plant तो जो plants होते हैं उनके पास dead cells भी होती हैं dead cells भी एक जिगे एकटी होती होती हैं क्योंकि वह plants के लिए mechanical support प्रवाइट कराती है the growth of plant take place only in some regions so plants have tissue called meristematic tissue अब जो plants की growth होती है वो एक specific region में होती है specific या कुछ specific regions होते हैं जहां पर growth होती है और किस tissue की बज़े से होती है वो होती है प्लान टिशू तो यहां पर टो यहां पर टूट तूट है एक तो है मेरिस्ट्रेमेटिक टीशों दूसर kitchen असफ्ट कि टीश्र